चीन्टी और कबूतर की कहानी एक बार कड़कती गर्मियों में एक चीन्टी को बहुत प्यास लगी हुई थी वो पानी की तलाश में एक नदी किनारे पहुँच गई नदी में पानी पीने के लिए वो एक छोटी सी चट्तान पर चड़ गई और वहाँ पर वो फिसल गई और फिसलते हुए नदी में जागिरी पानी का वहाँ ज्यादा तेज होने से वो नदी में बहने लगी पास ही में एक पेड़ पर कबूतर बैठा हुआ था उसमें चीन्टी को नदी में गिरते हुए देख लिया कबूतर ने जल्दी से एक पत्ता तोड़ा और नदी में चीन्टी के पास फैंक दिया और चीन्टी उस पर चड़ गई कुछ देर बाद चीन्टी किनारे लगी और वहाँ पत्ते से उतर कर सूखी जमी पर आ गई उसने पेड की तरफ देख और कबूतर को धन्यबाद दिया शाम को उसी दिन एक शिकारी जाल लेके कबूतर को पकड़ने आया कबूतर पेड पर आराम कर रहा था और उसको शिकारी के आने का कोई अंदाजा नहीं था चीन्टी ने शिकारी को देख लिया और जल्दी से पास जाके उसके पॉंव पर जोर से काता चीन्टी के काटने पर शिकारी की चीख निकल गई और कबूतर जाग गया और उर गया नैतिक शिक्षा कर भला हो भला अगर आप अच्छा करोगे तो आपके साथ भी अच्छा होगा